स्वागत है आप सबका। मैं Vivek Bindra, motivational speaker, leadership consultant, business coach. कर्जे से मुक्ति के 8 अचूक उपाय। हमारे देश के व्यापारी due to lack of calculation and lack of financial planning कर्जे में चले जाते हैं। अकाउंट्स और फाइनेंस एक चीज नहीं है। अकाउंट्स तो आपका पर्ची बनाना, बिल बनाना, लेकिन फाइनेंशियल प्लानिंग हर आदमी को, इंडिविजुअल बिजनेस को बहुत जरूरी है। 8 लाख करोड़ रुपए का कर्जा आज बैंकों को वापस नहीं मिल पाया। अपने आप ही hypertension, anxiety, BP, stress, depression, तरह तरह की बीमारियां ऐड होने लग जाती हैं। कर्जे में दबे हुए आदमी की बैरियर फ्री थिंकिंग खत्म हो जाती है। देश के 30% से ज्यादा लोगों की 30% एक्स्ट्रा बीमारियां इसी कर्जे के कारण आ रही हैं। To become happy you don't need peace of finance, you need financial peace. Hey come on, you need financial. पैसा आपको खुश नहीं करेगा, फाइनेंशियल पीस आपको शांति देगा। 8 क्रांतिकारी उपाय हैं, पूरा वीडियो देखिएगा। आज आपके क्रेडिट कार्ड को या तो जला दो या जमा दो या तोड़ दो, खत्म कर दो। आज कुछ शानदार उपाय दूंगा। पहला पॉइंट है list your debt by interest rate. आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में जितने भी तरह के आपके कर्जे हैं, चाहे वो पर्सनल लोन का है, होम लोन का है, अनसिक्योर्ड लोन का है, कार लोन का है, एजुकेशन लोन, सबको इंटरेस्ट रेट के हिसाब से सीक्वेंस में लिख लें। जिसका इंटरेस्ट सबसे ज्यादा है उसको सबसे पहले खत्म करें। सब में बराबर बराबर ईएमआई नहीं देने का ध्यान दीजिए। आप लोग यही गलती करते हैं, सबकी ईएमआई चल रही है, सबकी ईएमआई जा रही है। ना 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 ना, बाकियों को मिनिमम पेमेंट पे रखिए। जिनका इंटरेस्ट रेट ज्यादा है ना, उन पे हमला बोल दीजिए, अटैक करिए, उसको जड़ से उखाड़ के तुरंत खत्म कर दीजिए। जरा देखते हैं किसका इंटरेस्ट रेट कैसा है। होम लोन सबसे कम इंटरेस्ट पे मिल रहा है, 8.3% पर एनम। कार लोन 9% पे मिल जाता है, एजुकेशन लोन 10% पे, पर्सनल लोन अमूमन 12% के आसपास, अनसिक्योर्ड लोन में लगभग 20% का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। और क्रेडिट कार्ड तो बना ही आपको बर्बाद करने के लिए है। एवरेज 32% या उससे ज्यादा इंटरेस्ट रेट आता है क्रेडिट कार्ड का। सिंपल मुद्दा है, सबसे महंगे वाले को सबसे पहले खत्म करो, बाकियों का मिनिमम पेमेंट के साथ उनको मेंटेन कर लो। दूसरा पॉइंट, शायद ही किसी को इसकी ठीक से जानकारी हो, पे इंक्रीमेंटल गेन एक्सपोनेंशियल। कमाल की बात है। सीक्वेंस आपने लिख लिया ना, अब करना कैसे समझिए ध्यान से। तो सबसे महंगा है उस पे बढ़ा बढ़ा के ईएमआई पे करना शुरू कर दिए शुरुआत से ही, और जो गेन होगा सेम प्रोपोर्शन में नहीं, एक्सपोनेंशियल गेन होता है। जरा एक टेबल को समझते हैं। हम लेंगे 3 सिनेरियोज का टेबल।
सिनेरियो 1, 2 और 3, इन तीनों का मैं कैलकुलेशन आपको क्विकली समझाता हूं। अगर आपका मंथली ईएमआई 5,000 रुपया है और 41 महीने का पेमेंट प्लान है, इसमें आपका टोटल पैसा 41 महीना मल्टीप्लाइड बाय 5,000 रुपया 2,05,000 रुपया लग जाएगा। पर सिनेरियो 2 में अगर आप इस पेमेंट को डबल कर देते हैं, यानी कि 5 की जगह 10,000 रुपया महीना पे करना शुरू कर देते हैं, अब आपको 41 महीने, अगर 5 से 10 किया तो 41 का हाफ होना चाहिए था, नहीं हुआ, वो 13 ही महीने रह गया। यानी कि पेमेंट अगर आपने 2 गुना किया, बेनिफिट आपको 3 गुना मिला है। दूसरी तरफ एक और ले लेते हैं, 5 की जगह 10 तो हमने ले लिया, लेकिन अगर आपने सीधा 20,000 रुपया महीना पे करना शुरू कर दिया, यानी कि पेमेंट आपने 4 गुना किया, लेकिन रिडक्शन इन टाइम टेकन आपको 7 गुना मिल जाएगा। यानी कि अब आपका पूरा पेमेंट 6 महीने में ही खत्म हो जाएगा। सरल सी बात है, डबल पेमेंट किया 3 गुना फायदा, और अगर 4 टाइम पेमेंट किया 7 गुना फायदा। तो जितना हो सके जंप कर करके इंक्रीमेंटल पेमेंट करिए, एक्सपोनेंशियल फायदा उठाइए। तीसरा पॉइंट है sell unnecessary items for at least 2 to 4 EMIs। Warren Buffett कहते हैं, if you buy things that you don't need, you will have to sell things that you need. पर अमूमन फिर भी आप देखिए घर में बहुत सारा ऐसा सामान आपके पड़ा हुआ है, झांक के देखिएगा ध्यान से इधर उधर अभी के अभी वीडियो के बाद। सिंपल क्राइटेरिया, अगर कोई चीज 1 साल से ज्यादा आपने इस्तेमाल नहीं करी, चांसेस हैं वो यूजलेस है और आपके लिए एक डेप्रिशिएटिंग एसेट बना हुआ है। थोड़ा अपने घर में झांक के देखिए, मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूं आपको। काफी सारा अननेसेसरी फर्नीचर या ओल्ड मोबाइल फोन्स हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस जैसे टीवी, माइक्रोवेव, हीटर, कई बैग्स भी हो सकते हैं खूबसूरत, लेकिन अब आप इस्तेमाल नहीं करते, थोड़े पुराने हो गए। कुछ कंप्यूटर लैपटॉप्स हो सकते हैं, washing machine, camera, cycle, books, musical instrument, sports equipment, apparels. अब थोड़ी टाइम लगता है, OLX पे बेच दे, क्विकर पे बेच दे, दुनिया भर की ऐड आ रही है। कम से कम 4-5 EMI आप ऐसे ही निकाल लेंगे उन चीजों को बेच के जो कचरे की तरह डेप्रिशिएटिंग एसेट बन के आपके घर में पड़ी हुई है। मेरा चौथा पॉइंट है टेम्पररी डाउन साइजिंग। बुद्धिमान आदमी अप्रिशिएटिंग एसेट खरीदता है और कम बुद्धि का व्यक्ति या तो डेप्रिशिएटिंग एसेट खरीदेगा या लायबिलिटी खरीदेगा या अननेसेसरी ऑब्जेक्ट्स खरीदेगा। Downsize yourself temporarily. At least कुछ ऐसी चीजों को फटाफट इवैल्यूएट करिए। कुछ 3-4 चीजें क्विकली बताता हूं। पहला, अपने ग्रेटिफिकेशन एक्सपेंसेस को इवैल्यूएट करिए, डाइन आउट एक्सपेंसेस को इवैल्यूएट करिए, एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस को इवैल्यूएट करिए, unnecessary monthly subscription services, depreciating asset या नॉन वैल्यू एडिंग ऑब्जेक्ट्स। ये कई सारी चीजें हैं जिनको अगर थोड़े दिन के लिए आप कंट्रोल करें, कुछ एक्स्ट्रा 30% की सेविंग की जा सकती है आपकी मंथली प्लानिंग में, जो नेचुरली आपके ईएमआई को कंट्रीब्यूट करती है। पांचवा पॉइंट है pay loans with the second income.
कई बार हस्बैंड वाइफ घर में दोनों काम कर रहे होते हैं, तो एक की सैलरी से घर चलना चाहिए और सेविंग होना चाहिए, दूसरे की सैलरी केवल लोन्स पे ऑफ करने में पूरी तरह डेडिकेट हो जानी चाहिए। जब आपको पता है कि वो सैलरी अवेलेबल ही नहीं है, आप लोन्स को ज्यादा अच्छा मैनेज कर पाएंगे। और दूसरा उपाय हो सकता है केवल एक अर्निंग मेंबर हो घर में, वाइफ ना काम करती हो, उस केस के अंदर अपने लिए एडिशनल इनकम की प्लानिंग आप कर सकते हैं। कई बार एडिशनल इनकम सुनने में अटपटा या मुश्किल लगता है, ऐसा नहीं है। मैं आपको कुछ आइडियाज देता हूं। आप फ्रीलांस फोटोग्राफी कर सकते हैं, कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं, टीचिंग कर सकते हैं, LIC agent बन सकते हैं, multi level marketing executive leader बन सकते हैं, डेटा एंट्री, टेलीकॉलिंग या इंडस्ट्री स्पेसिफिक कंसल्टिंग। कई लोग एज अ हॉबी केटरिंग भी करते हैं, जैसे होममेड कुकीज या cake. You can also become a tour guide for weekends. Ola या उबर ड्राइविंग भी आप पार्ट टाइम कर सकते हैं, ऑफिस खत्म होने के बाद ड्राइव करते हुए ओला, उबर, ये भी एक्स्ट्रा 15-20 हजार रुपए महीने का आपको काम दे सकता है। या कुछ लोग सोशल मीडिया पे पेड ट्वीटिंग एटसेट्रा कर सकते हैं। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो की जा सकती हैं। आप अपने पैशन को ढूंढिए जो प्रोफेशन के साथ साथ बिल्ड करके एक्स्ट्रा इनकम जो कि you can straight away throw it to your EMIs। मेरा छठा पॉइंट है have an emergency savings fund. देखिए, लोन लेना ही ना पड़े इसके लिए कुछ ना कुछ इमरजेंसी सेविंग कॉर्पस अपने लिए बना के रखिए, जिसको लिक्विड डेट फंड में आप डाल सकते हैं, जिसको निकालना बड़ा आसान है, कभी भी निकाला जा सकता है, 24 से 48 घंटे के नोटिस पे तुरंत निकाला जा सकता है। इक्विटी में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, किसी भी समय पैसा बाहर निकल जाता है। 6 से 8 या 9% का भी डेट के अंदर बहुत सारे ऐसे फंड है जिसमें रिटर्न मिल जाता है। लिक्विड फंड में छोटा अमाउंट साइड में रखिए, जब जरूरत पड़े तुरंत ले लें, लोन लेने की कई बार जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरा सातवां पॉइंट है habit of budgeting is an extra blessing. ये बड़ी कमाल की चीज है, ये लोग जानते हैं लेकिन करते नहीं। Habit of budgeting is an extra blessing. Have an data driven approach to your spendings. Keep your intelligence above emotion. One more time, come on, keep your intelligence above emotion. अगर आप बजट बना लेते हैं, आपकी इमोशनल स्पेंडिंग को ये तुरंत कंट्रोल कर लेगा। बजट का मतलब है आपकी प्लान करने की क्षमता। बड़ा सरल उपाय है, पिछले 3-4 महीने के स्पेंड्स को देखें, प्लान करें और एक एक्सेल शीट बना लें जिसमें एलोकेट कर दें मैं इस चीज के लिए और इस चीज के लिए और इस चीज के लिए कितना खर्चा करने वाला हूं। Those who don't manage their money will always work for those who do. Simple. जो अपने पैसे का ख्याल रखना नहीं जानते वो हमेशा उनके लिए नौकरी करते हैं जो पैसे का ख्याल रखना जानता है। बजट आपको मदद करेगा डेटा ड्रिवन स्पेंडिंग्स के लिए, इमोशनल स्पेंडिंग को तुरंत कंट्रोल कर देता है। सिंपल सा एक फ्रेमवर्क दे देता हूं, यहां कैटेगरी लिख लें, इधर बजटेड अमाउंट लिख लें, इधर स्पेंड अमाउंट लिख लें या रिमेनिंग अमाउंट लिख लें। कैटेगरी में आप लिख सकते हैं electric bills, groceries, investment, rent, water bill, mortgage, food, credit card, loan, utility, cable, entertainment etcetera. उसके सामने लिख लें कितना बजटेड अमाउंट है, इसके लिए मैं इतना खर्च करूंगा, इसके लिए इतना, और उसके बाद सामने लिख दें स्पेंड किया कितना, उतना किया या ज्यादा किया, और बाद में आपके सामने रिमेनिंग आ जाएगा, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। इससे आप डेटा ड्रिवन स्पेंड करेंगे, आपकी लाइफ कंट्रोल में रहेगी। Throw any excess cash on your debt. कुछ भी पैसा एक्स्ट्रा मिलता है ना आपको, एग्जाम्पल के लिए कभी आपको टैक्स रिफंड मिलता है, कभी कोई गाड़ी बेच के पैसा मिल जाता है, कुछ प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस परिवार से मिलती है, कोई बेट जीत जाते हैं, बोनस है, इंसेंटिव है, वेरिएबल है। अचानक आने वाला कोई भी विंडफॉल गेन उसको अपने घूमने फिरने में ना लगाएं, इधर उधर ऑब्जेक्ट खरीदने में, कभी घर के लिए वास खरीद लिया, कभी टेबल खरीद ली, कभी कुछ एक्स्ट्रा, कुछ नहीं, तुरंत हर एक्स्ट्रा पैसे को सीधा डेट पे फेंक के मारो और तुरंत उधार खत्म करते जाओ। कर्जा लेने में जल्दी मत करिए, अपने सिबिल स्कोर को अच्छा रखिए, बहुत जरूरत के समय में खर्चा करिए। चाणक्य पंडित कहते हैं, ऋण, शत्रु और रोग जहां मिले तुरंत समाप्त कर दो। इन तीनों को साथ में मत रखना, तुरंत समाप्त कर दो। कर्ज मुक्त भारत को बनाने के लिए, हमारे व्यापारियों को आगे बढ़ाने के लिए ये 8 सिंपल प्लानिंग के पॉइंट्स थे। इनको उतारना जीवन में आसान है, आप इनको कई बार जाने अनजाने में पहचानते हैं लेकिन अप्लाई नहीं करते। इसको मैंने एक फ्रेमवर्क में आपको आज वीडियो के माध्यम से दिया है। बहुत सारे व्यापारी कर्जे के कारण परेशान हैं, उनको वीडियो भेजिए, उनको कई आइडियाज आ जाएंगे। मैं दोबारा।